So hi everyone, yes good evening guys. चलो जी, let's start with your integration exercise 5.2 की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये एक्सरसाइज बहुत ही सिंपल है, बट इससे पहले मुझे आपसे थोड़ा सा कुछ डिस्कस करना था कि क्या तुम लोग Integration और डिफ्रेंसिएशन चैप्टर के लिए कंपलसरी कंपलसरी आप सॉल्व एग्जाम्पल सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। ये सॉल्व एग्जाम्पल सॉल्व करना ही है, भले ही उन्होंने बोल दिया है कि भाई नहीं ये आपके सिलेबस से रिड्यूस्ड है, ऐसा है वैसा है ना, ये चीज़ आपने करनी ही है, ठीक है। Because अच्छा एक एक और ये एग्जामिनर जब आपका पेपर चेक करता है ना तो उसके माइंड में थॉट होता है कि अगर ये बच्चे ने Integration और डिफ्रेंसिएशन बहुत ही फुल फ्लेज वे में अच्छी तरह से सॉल्व किया है तो इसका मतलब ये होता है कि उसने साल भर पढ़ाई की है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कुछ एग्जामिनर भी आपके स्ट्रैटेजीज लेता है जब उसके माइंड में भी कुछ कंसेप्शंस होते हैं, जैसे इकोनॉमिक्स में ग्राफ वगैरह बनाना, सारी चीज़ें, ठीक उसी तरह से मैथमेटिक्स में भी कुछ चीज़ें होती हैं। तो guys it's it's request to every one of you, please solve your you know exercise और मिसलेनियस एक्सरसाइज मैं खुद आपको सॉल्व करके देती हूँ, बट सॉल्व एग्जाम्पल्स आपको खुद को सॉल्व करना है, ठीक है। ठीक है, चलेगा, यस और no? To secure out of marks, थोड़े भी इधर का उधर पॉइंट्स नहीं जाना चाहिए, उसके लिए आपने खुद ने सॉल्व करने चाहिए, ठीक है। And this time solve example से आने के चांसेस बनते हैं Integration से, पर्टिकुलरली Integration एंड डिफ्रेंसिएशन से, ठीक है। चलो let's start. अच्छा, अभी हम लोग क्या पढ़ने वाले, अभी हम लोग डिस्कस करेंगे आपके लिए सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या होता है, ठीक है। यस, जैसे डिफ्रेंसिएशन में चेन रूल था, ठीक उसी तरह से यहाँ पे एक सब्स्टिट्यूशन मेथड है। जैसे कई बार क्या हो जाता है, बहुत कुछ कॉम्प्लेक्स दिखता है, क्वेश्चंस आर वेरी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये देखो इस फॉर्म्स में है, एकदम ऐसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म में एक क्वेश्चन दिखता है आपको, ये देखो इस फॉर्म में। तो इतने पूरे का डिफ्रेंसिएशन तो भाई Integration का सॉरी हमें फॉर्मूलाज तो पता नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं, मतलब सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज़ करते हैं। इस पूरे का Integration का कोई एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे क्या फॉर्मूला यूज़ करेंगे, कौन सा मेथड यूज़ करते हैं डियर, सब्स्टिट्यूशन मेथड, ठीक है। ये बात क्लियर है, क्योंकि इस पूरे को इंटीग्रेट करना पॉसिबल नहीं है, therefore we use substitution method in your integration chapter, ठीक है जी। नाउ तो exercise 5.2 is all about your substitution method. Now substitute कैसे करने का, अभी सिर्फ समझ के लो, जैसे ही क्वेश्चन आएगा मैं आपको बहुत मस्त तरह से बता दूंगी। In this method we reduce the given function. एक जो भी स्टैंडर्ड कोई भी जो गिवन फंक्शन है, जैसे एफ ऑफ एक्स है, उसको हम लोग रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। वहाँ पे हम लोग वेरिएबल चेंज कर देते हैं by changing variable from x to t. जब आपने वेरिएबल चेंज कर दिया, एक्स से लेके आपने वेरिएबल को टी में कर दिया, तो आपका जो क्वेश्चन है वो एक स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाता है, ठीक है। By using some suitable substitution X is equal to five t, x is equal to five t, जैसे for example if x is equal to five t is differentiable function of t, then f of x, ये आपको इंटीग्रेट करने के लिए दिया है। आपको Integration क्या दिया है, integrate f of x d x. Now what I am saying कि भाई आप x को क्या ले लो, फाइव टी ले लो, इसको डिफ्रेंशिएट करो, जिसको भी तुमने सब्सटीट्यूट किया है, आपने x को सब्सटीट्यूट किया t के टर्म्स में सब्सटीट्यूट किया, येस और नो, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे and you will get something as your कुछ आपका, इसी को बोथ द साइड डिफ्रेंशिएट करते चलोगे करते चलोगे तो आपको कुछ एक ये आएगा, ठीक है, जो सिमिलर दिखेगा आपके क्वेश्चन में, ठीक है। ये हो गया आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का मेथड बताया। नाउ अगर ये फाइव टी है तो आपका क्या हो जाएगा सॉल्यूशन, आप इसके बदले में x के बदले में आप फाइव टी डालो और ये फाइव टी को वापस से डिफ्रेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू टी। समझ में आ रहा है? नहीं समझाएगा इसको, ये समझेगा नहीं ऐसे ओरली, ये ये क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आने वाला है, प्लीज़ आ जाओ, जब अपन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बहुत बेहतरीन तरह से समझेगा। अच्छा ठीक है, नाउ ये दो फॉर्मूले एक बार थोड़े से ध्यान में रखो। इंटीग्रेट कर रहे हो आप, एफ ऑफ एक्स नीचे है और ऊपर एफ डैश एक्स है। मैडम मतलब इसका मतलब है नीचे तुम्हारा क्वेश्चन है और ऊपर उसका डेरिवेटिव है, समझ में आ रहा है? नीचे क्वेश्चन है और ऊपर उसका डेरिवेटिव है। एफ डैश एक्स मतलब क्या, डेरिवेटिव करके आया हुआ है वो, ठीक है। अगर ये आपको इस तरह से कुछ क्वेश्चन में देता है f dash x upon f x, तो उसका डायरेक्टली फॉर्मूला है we have log of mod f x plus c. Ma'am कैसे, ये भी मैं अभी आपको क्वेश्चन के थ्रू प्रूफ करके दिखाती हूँ, बट जस्ट अभी समझ के रखो। Directly you can use formula और और else you can use substitution method, ठीक है। नाउ एक और फॉर्मूला है यहाँ पे, अगर यहाँ पे under root of f x दिया है एंड एफ डैश एक्स है, डी एक्स है, ऐसा कुछ दिया है, तो this will be your two into under root f x plus c, ऐसा कुछ आएगा। मैम कैसे, ध्यान में रखो, जब क्वेश्चन आएंगे तो मैं आपको अच्छी तरह से बताती हूँ, ठीक है। बस बाकी कुछ ज़्यादा भी अभी कंफ्यूज मत हो, directly let's come to our exercise. Exercise solve करते करते ही मैंने आपको सारी चीज़ें समझा देना है, ठीक है, डन। ओके, नाउ एक्सरसाइज 5.2 का फर्स्ट वाला क्वेश्चन ये है, integration of x under root of one plus x square d d x. यहाँ पे देखना ज़रा, integration of x into one plus x square d x. ये सब्सटीट्यूशन वाला जो मेथड है, यहाँ पे करना क्या होता है पता है क्या आपको, जो टेक्निकल दिख रहा है ना, या फिर तुम्हें कुछ तो किसी एक पार्ट को t लेना होता है। देखो बताती हूँ, जैसे अगर यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर मैंने वन प्लस एक्स स्क्वायर को t ले लिया, वन प्लस एक्स स्क्वायर को इफ आई टुक t, मैंने उसको t के टर्म्स में प्रेजेंट किया, तो डियर ये क्या हो जाएगा, अगर मैंने इसको बोथ द साइड डिफ्रेंशिएट किया तो ये देखो वन का डिफ्रेंसिएशन तो जीरो आ जाएगा, और ये एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट किया तो ये तो टू एक्स आ जाएगा। तो क्या तुम्हें तुम्हारे यहाँ पे एक्स दिख रहा है क्या? टू तो कॉमन निकल जाएगा, टू तो कांस्टेंट है, टू कॉमन निकल जाएगा। क्या यहाँ पे एक्स दिख रहा है और यहाँ पे भी एक्स दिख रहा है? समझ में आ रहा है? फर्स्ट क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन होने दो आपको बहुत बेहतरीन तरह से समझेगा, ठीक है। यहाँ लिखो differentiating both with respect to x, with respect to what, with respect to x obviously, ठीक है। Now d by d x of one plus x square is equal to d by d x of t. ये वन का कितना हो जाएगा जीरो, और ये एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा two x is equal to d t by d x. ये समझ में आ रहा है? बोलो। तो ये इसका क्या आ जाएगा, इसका आ, ये हो जाएगा आपका two x d x is equal to d t. देखो मुझे क्या चाहिए, मुझे इसको सॉल्व करते करते कुछ क्वेश्चन से सिमिलर लाना है। यहाँ पे मुझे x और डी एक्स मिल रहा है, okay. Now x into d x is equal to one by two d t. Now can I substitute x d x को, can I substitute as one by two d t dear? कर सकती हूँ मैं? बोलो। फर्स्ट स्टेप फिर से बताओ दिव्या, हमने क्या किया, वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी अज्यूम किया। इस पूरे क्वेश्चन को हम लोग सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी लिया है, ओके। अब क्या हो जाएगा, इसको जब मैं डिफ्रेंशिएट करूंगी ना, देखो जब मैंने इसको डिफ्रेंशिएट किया ना तो मुझे इन दोनों को मैं प्लेस करके one by two d t के फॉर्म में लिख सकती हूँ। ये समझ में आ रहा है? उसको डिफ्रेंशिएट किया आपने, वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी लिया, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट किया, ये हो गया तुम्हारा two x is equal to d t by d x, ठीक है। Two x is equal two x d x is equal to d t. तुम क्वेश्चन में देख रहे हो तुम्हें एक्स और डी एक्स दिख रहा है, तो तुमने यहाँ पे भी एक्स डी एक्स को कॉमन लिया, वन बाई टू को इधर के साइड अपोजिट साइड भेजा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, x d x is equal to one by two d t, done. समझ में आया? अब क्या करेंगे, अब कुछ नहीं, ये जो तुमने लेकर आ गए हो ना, बस इसको यहाँ पे पुट कर दो, तो ये क्वेश्चन क्या बन जाएगा तुम्हारा, अंडर रूट ऑफ टी बनेगा। First thing under root of t बनेगा, और ये एक्स डी एक्स के बदले में तुम ये इक्वेशन नंबर वन से क्या लिख सकते हो, यहाँ पे one by two d t.
वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, बाहर चला जाएगा, वन बाई टू बाहर चला जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा रूट टी डी टी। देखो इतने भयानक सम को कितना सिंपल कर दिया तुमने, इतने भयानक सम को आपने कितने सिंपल वे में प्रेजेंट कर दिया, समझ में आ रहा है? This is the use of substitution method. यहाँ पे आपने एग्जैक्टली क्या किया डियर, कुछ नहीं, आपने इसको टी ले लिया, ये अंदर के पार्ट को टी ले लिया। क्यों इसी को क्यों टी लिया, इसी को क्यों टी लिया आपने? बिकॉज आपको ये दिख रहा था एक्स स्क्वायर को जब आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो टू एक्स आ जाएगा, टू बाहर चला जाएगा, एक्स डी एक्स बच जाएगा, और वैसे ही हुआ है, एक्स डी एक्स बच गया है। गॉट इट, क्लियर है? सब्सटीट्यूशन जब करते हैं हम लोग, जब हम सब्सटीट्यूट करते हैं तो ऐसे टर्म को लेते हैं कि ऐसे टर्म को मैं सब्सटीट्यूट करूँ कि उसका डिफ्रेंसिएशन का पार्ट मुझे क्वेश्चन में मिल जाए, उसको डिफ्रेंशिएट करने के बाद मुझे क्वेश्चन में कुछ इजी हो जाए, रिप्लेसमेंट मिल जाए, ठीक है जी। जैसे यहाँ पे देखो एक्स डी एक्स को हम लोग तुरंत रिप्लेस कर सकते थे one by two D T के फॉर्म में, वन बाई टू गया common, root T D T. अब ये रूट टी डी टी को कैसे सॉल्व करोगे? इसका मतलब हो गया तुम्हारा टी हाफ। Integration का फॉर्मूला क्या है, x to the power n का फॉर्मूला क्या है, x to the power n plus one upon n plus one, yes और नो? तो ये हो गया तुम्हारा one by two t one by two plus one and one by two plus one, ठीक है। तो ये क्या हो गया तुम्हारा t three by two upon three by two, ये हो जाएगा तुम्हारा, ये टू ऊपर चला जाएगा तो two upon two into three into t three by two, ये टू ये टू कैंसिल हो जाएगा तो आपका आ जाएगा, अच्छा यहाँ पे प्लस सी करना मत भूलना, ये हो जाएगा तुम्हारा one by three t three by two plus c. अब सॉल्यूशन किस, क्वेश्चन किसके फॉर्म में दिया था, एक्स के फॉर्म में, तो फटाफट से एक्स को, और एक्स को क्या लिया था आपने, आपने यहाँ पे देखो टी आ रहा है, इस टी को एक्स के टर्म में ले लो, वन प्लस एक्स स्क्वायर है, आपने टी को क्या लिया था, वन प्लस एक्स स्क्वायर लिया था, सब्सटीट्यूट करो यहाँ पे, therefore your solution will be 1 by 3 1 plus x square 3 by 2 plus c. Done. लिख के लो, साथ साथ में क्वेश्चन पूरे प्रैक्टिस करो, ठीक है, क्लियर? बस इसी तरह से करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आने दो, आपको और अच्छी तरह से समझेगा, ठीक है, कि सब्सटीट्यूशन किसको। अच्छा, इस पूरे एक्सरसाइज में एक ही चीज इंपॉर्टेंट है मैडम, सब्सटीट्यूट किसको करते हैं? बिकॉज सब्सटीट्यूट अगर मान लो आपने किसी को लेके टी माना तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, क्वेश्चन में देखोगे यस ये दोनों कॉमन मिलते हैं, ये जैसे यहाँ पे एक्स डी एक्स है, यहाँ पे भी एक्स डी एक्स मिल गया, तो बस उसको बाद में सब्सटीट्यूट करना। समझ में आया एवरी वन? चलो let's come to your next question. इस सेकेंड क्वेश्चन में क्या करेंगे आप, सेकेंड क्वेश्चन को क्या करोगे, integration of x cube under root of one plus x to the power four d x. Guys अगर वापस से मैंने इसको ले लिया one plus x to the power four ले लिया तो वन का differentiation would be zero and x to the power four का फोर एक्स क्यूब आ जाएगा, एक्स क्यूब डी एक्स आ जाएगा क्या यहाँ से? बिल्कुल आएगा। चलो आ जाओ, let one plus x to the power four is equal to t, ये हो जाएगा तुम्हारा, इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हो तो ये हो जाएगा zero plus four x cube, ठीक है, is equal to d t by d x. आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो, यू नीड नॉट राइट कि भाई differentiating both side with respect to x, ठीक है। लिखोगे तो बेहतरीन प्रेजेंटेशन होगा, नहीं लिखा तो भी चलेगा। नाउ फोर एक्स क्यूब, अच्छा ऊपर देखना, ऊपर फोर एक्स क्यूब है या सिर्फ एक्स क्यूब है? ऊपर फोर एक्स क्यूब है या सिर्फ एक्स क्यूब है? सिर्फ एक्स क्यूब है। ये लो, अब आपको अच्छी तरह से दिखेगा, ठीक है। हम्म। ऊपर सिर्फ एक्स क्यूब है तो ये हो जाएगा four x cube is equal to d t by d x, x cube into d x is equal to d t upon four या one by four d t, yes और नो? बस हो गया। अब let I is equal to integration of x cube, ये पूरा क्वेश्चन कॉपी कर रही हूँ मैं यहाँ पे, x to the power four d x, I, ठीक है, इसको मैंने आई ले लिया है। ओके नाउ अब क्या करेंगे हम लोग, बस इसको करो, एक्स क्यूब डी एक्स क्या आ गया तुम्हारा वन बाय फोर डी टी, और ये क्या हो गया तुम्हारा, इसको तुमने टी लिया ना, ये हो गया तुम्हारा रूट टी। डन। पूरे क्वेश्चन को आपने बहुत ही सिंपल फॉर्म में कर दिया, ये वन बाय फोर चला जाएगा बाहर, ये हो जाएगा तुम्हारा d t by t to the power half, ये हो जाएगा तुम्हारा one by four t to the power minus one by two d t. Formula लगाओ, t to the power n plus one upon n plus one, मतलब ये क्या हो जाएगा यहाँ पे one by four t to the power n plus one upon n plus one plus c. हो गया, आपने डिफ्रेंशिएशन का स्टेप कर दिया, बस उसको थोड़ा सा स्मूथ कर लो, क्वेश्चन को जो एकदम डेंजर सा दिख रहा है उसको सॉल्व कर लो। अच्छा, one plus one and minus half कितना हो जाता है, minus half and plus one कितना होगा गाइस, प्लस हाफ, तो तुम्हारा ये हो गया t to the power half and इसका हो जाएगा टी टू, इसका भी यहाँ पे भी आ जाएगा हाफ आ जाएगा प्लस सी, ये हाफ ऊपर चला जाएगा तो this will be your two by four, और टी को मैं रूट टी लिख दूँ प्लस सी, टू वन ज़ा टू टू ज़ा फोर, दिख रहा है आपको? ओके नाउ टी को क्या लिया था तुमने, क्या अज्यूम किया टी को, बताना मुझे फटाफट से। टी को अजम्पशन क्या किया था, one plus x to the power four, one by two under root of one plus x to the power four plus c, this is my answer.
Therefore I is equal to, आपने प्रॉपर किया, इसको बॉक्स बनाया, आंसर लिखा बाजू में, तुरंत एग्जामिनर को समझ में आएगा कि यस डन, क्लियर है। ये देखो पूरा क्वेश्चन देख लो एक बार में, ये लो डन। दिव्या समझ में आया कैसे ले रहे हैं अपन सब्स्टिट्यूशन मेथड में, क्या सब्स्टिट्यूट करने का ये समझ में आ रहा है? ऐसे इंसान को ऐसे कुछ तो भी वैल्यू को कुछ सब्स्टिट्यूट सब्स्टिट्यूट करने का जिसको डिफ्रेंशिएट करने के बाद में कुछ तो भी टर्म्स आ जाए जो Integration जो हमारे क्वेश्चन में कॉमन है। जैसे यहाँ पे अगर मैंने one plus x to the power four को लिया तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब आ जाएगा, वन का तो जीरो, फोर एक्स क्यूब आ जाएगा, फोर कॉमन निकल जाएगा, एक्स क्यूब और डी एक्स उसको मैं लिख सकती हूँ one by four d t. बाकी पूरा question will be your simple. Done, समझ में आया? इजी है, बहुत इजी है, बोलो जी, सिंपल है, ओके। अच्छा दिव्या, आपके भी आ, आप लोगों को भी यही सब बोला है क्या कि लाइक सिर्फ सॉल्व एग्जाम्पल्स नहीं करना है इस बार इस अटेम्प्ट के लिए, ऐसा कुछ नहीं बोला है ना? करके जाना, ठीक है, अच्छी प्रैक्टिस होगी और एक अच्छा खासा ग्रिप आएगा, मतलब then you will be like कि आप कुछ भी आ जाए क्वेश्चन में, डिफ्रेंसिएशन Integration का कुछ भी क्वेश्चन आ जाए, I will be able to solve it. Because आपकी मैम एक्सरसाइज के हर एक क्वेश्चन करवा रही है, मिसलेनियस एक्सरसाइज भी करवा के दे रही है, बचा क्या सॉल्व एग्जाम्पल, तो प्लीज़ वो अब आप आपके साइड से कवर करो, ठीक है। और कुछ भी डाउट्स आ रहे हैं सॉल्व एग्जाम्पल्स में, डू लेट मी नो, ताकि उसकी भी अपन एक रिकॉर्डिंग लेके सबको प्रोवाइड कर देंगे, तो वो ऑफलाइन स्टूडेंट्स को भी बहुत हेल्पफुल होगा, ठीक है। नाउ थर्ड क्वेश्चन, अरे तेरी चिंता मत करो, पहले क्वेश्चन लिखो यहाँ पे, e to the power x plus e to the power minus x का होल स्क्वायर है, ओहो, e to the power x minus e to the power minus x d x है। गाइस यहाँ पे किसी को तो भी टी लेना है, किसको टी लूँ मैं, किसको टू टी लूँ, इसको टी लूँ क्या? क्यों मैडम इसको क्यों? क्योंकि देखो e to the power x का differentiation e to the power x ही आएगा और e to the power minus x का differentiation e to the power x minus one आ जाएगा। इसको u लिया तो माइनस एक्स को वापस से डिफ्रेंशिएट करते हैं, याद आ रहा है, जिसको u लोगे उसको वापस से डिफ्रेंशिएट करोगे। नहीं समझ में आ रहा तो तुरंत आ जाओ अभी। Let e to the power x plus e to the power minus x is equal to t. मैंने इसको टी लिया, अब देखो थोड़ा सा ध्यान से देखना ज़रा, e to the power x का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, e to the power x, e to the power minus x का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, e to the power x आपको पता है तो इसको u लिया, e to the power यहाँ पे plus e to the power minus x ठीक है, e to the power x हो गया ये, या e to the power u हो गया। जिसको u लिया उसको वापस से डिफ्रेंशिएट करने का, u तुमने लिया इसको, तो d by d x of minus x क्या हो जाएगा, minus of one is equal to d by d x of t. समझ में आया क्या? तो ये देखो ज़रा आप, ये आ गया तुम्हारा। अच्छा अब थोड़ा सा ध्यान से, now this plus and minus will be minus e to the power minus x d x is equal to d t. क्या तुम्हें क्वेश्चन में ये मिल रहा है? तो आप इसके बदले में क्या लगा सकते हो, सिर्फ और सिर्फ डी टी लगा सकते हो। यो डन। समझ में आया अच्छी तरह से? पक्का? गाइस डिफ्रेंसिएशन आना ज़रूरी है Integration देखने के लिए। जो भी कोई Lectures देख रहा है, ठीक है, आप जब भी कभी Lectures देखो, लेकिन आपने एटलीस्ट डिफ्रेंसिएशन पूरा अच्छी तरह से आता है तो ही आप ये सारे सम सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। ओके नाउ तो अब ये क्वेश्चन क्या बन जाएगा हमारा, अब तो क्वेश्चन बहुत ही आसान बन गया यार। ये हो जाएगा तुम्हारा t का स्क्वायर, और इन दोनों के बदले में हम लोग क्या लिख सकते हैं, डी टी। गाइस जन्नत, t to the power n plus one upon n plus one, मतलब ये हो जाएगा t to the power three upon three plus c. इसको इंटीग्रेट जैसे ही कर दिया ना तुमने, जैसे ही फॉर्मूला लगाया वैसे ही यहाँ पे प्लस सी आ जाना चाहिए, चिपका देना प्लस सी। टी क्या लिया था आपने, टी लिया था, टी क्या लिया आपने, e to the power x plus e to the power minus x का cube upon three plus c. Done. Yes, this is your final answer. समझ में आया कैसे कर रहे इतने डेंजरस हमको आपने कितने सिंपल वे में सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व कर दिया। Done third. Okay, now let's move to next question. Integration of one plus x upon x plus e to the power minus x d x. एक मिनट डरो मत, शांति से। One plus x x plus e to the power minus x d x. यार एक बात बता, इधर तो माइनस एक्स है, एक्स को इस पूरे को भी किया तो एक्स का वन आएगा, लेकिन e to the power minus x का minus e to the power x आएगा, मतलब कुछ आ नहीं रहा है। अगर मैंने इसको लिया तो कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है, ये वन प्लस एक्स तो नहीं आ रहा है, तो आप क्या करोगे, इसी को फर्दर सॉल्व करो, ठीक है, नहीं आता है ना तो इसी स्टेप को फर्दर सॉल्व करने का। तो ये क्या हो जाएगा, equal to one plus x x plus one by e to the power x, ऐसे लिखूँ क्या, ठीक है। अब क्या हो जाएगा ये आपका, ये हो जाएगा e to the power x into x plus one whole upon e to the power x d x, d x नहीं भूलना है, ठीक है जी। फर्दर सॉल्व किया, ये e to the power x ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा तुम्हारा integration of e to the power x one plus x upon e to the power x into x plus one, ठीक है। ऐसा कुछ आ रहा है, बोलो, ऐसा कुछ तो भी आया है नाउ, ठीक है। अब आप क्या करोगे, अब आप ले लो इसको t ले लो, let e to the power x into x plus one is equal to t। Ma'am क्यों, करके देखो, आपको ऊपर का न्यूमरेटर टाइप में कुछ सिमिलर आएगा, करके देखो यार। यहाँ पे क्या लगेगा, यूवी रूल लगेगा, मतलब first into differentiation of second plus second into differentiation of first, first into differentiation of second, d by d x of x क्या हो जाएगा, one plus second into differentiation of first, short में करता है ना, d by d x of e to the power x क्या हो जाएगा, e to the power x आ जाएगा। ये हो गया तुम्हारा इसका वाला पार्ट, ये तुमने इसका पूरा सॉल्व किया, यूवी रूल लगाया, ठीक है। नाउ वन का क्या हो जाएगा, zero is equal to your t। अच्छा इधर डिफ्रेंशिएट कर लिया तो इधर भी हो जाएगा d t by d x हो जाएगा। समझ में आया क्या, यहाँ पे भी डी बाई डी एक्स किया है तुमने, दोनों side d by d x किया, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, d t by d x आ जाएगा। ओके नाउ अभी कुछ आ रहा है e to the power x plus x into e to the power x is equal to d t by d x, ऐसा कुछ आ रहा है क्या? और ज़रा थोड़ा सा क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, कुछ सिमिलर आया क्या, e to the power e to the power x, guys आ गया। सिर्फ e to the power x को अगर मैं कॉमन निकाल लूँ यहाँ से तो मेरा आ जाएगा वन प्लस एक्स और d x is equal to d t. देखो e to the power x one plus x d x is equal to d t, got it, आ गया। नाउ अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा सिंपल बना दो, ये जो क्वेश्चन था तुम्हारा इसको थोड़ा सा सिंपल बना दो। ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, इस पूरे टर्म के बदले में आप क्या लिख सकते हो, डी टी लिख सकते हो, तो ये लो जी डी टी लिख दिया। और इस पूरे के बदले में आप क्या लिख सकते हो, टी। मतलब क्या हो गया ये आपका, इसको और यहीं पे थोड़ा सिंपल करते हैं, ये क्या हो गया dear, one by t d t, इसका तो आपको आता ही है, t to the power minus one by two d t, ये हो जाएगा t to the power minus one by two n plus one upon n plus one plus c, done. T to the power half upon half, plus c. अच्छा मुझे अभी एक बात बताना, एक बात बताना, ओ तेरी, so sorry so sorry so sorry guys, हमने यहाँ पे फॉर्मूला क्यों अप्लाई किया है? वी ऑलरेडी नो, कुछ शॉर्टकट फॉर्मूलेज हमने ऑलरेडी देखे थे कल। आओ ज़रा ऊपर, कुछ शॉर्टकट फॉर्मूलेज हमने डायरेक्टली देखे थे, क्या थे वो फॉर्मूलेज? ये देखो इस चार्ट की तरफ आओ, जब भी कंफ्यूजन होगा ना, मस्त तरह से तुम्हें चार्ट बना के दिया है, सीधा इस चार्ट की तरफ आ जाने का। शिट यार, जब x to the power n है तो आप ऐसे करते हो, लेकिन वन बाई एक्स डायरेक्टली आ गया तो डायरेक्टली पुट करो ना log x plus c। समझ में आया? तो चलो आ जाओ, वन बाई एक्स डायरेक्टली आ गया था तो integration of one by x क्या हो जाता है आपका? Integration of one by x is your log x plus c. One by t one by t d t क्या हो जाएगा? Log of mod of t plus c. और t क्या लिया था तुमने? आपने t लिया है इतने पूरे को, तो ये जाएगा तुम्हारा log of e to the power x into x plus one plus c. Guys this is our answer. Clear? समझ में आया? गलती क्या कर रहे थे अपन? ये ध्यान रखना, वन बाई टी का लॉग होता है, वन बाई टी का क्या हो जाएगा? Log t, one by x का लॉग एक्स। क्लियर? तो हमेशा वो एन टू द पावर करने में थोड़ा सा ध्यान रखना बस, ठीक है? ओके, डिफ्रेंसिएशन में ऐसी मिस्टेक नहीं होगी, क्यों? क्योंकि डिफ्रेंसिएशन में x to the power n का फॉर्मूला हमें पता है n x to the power n minus one. Differentiation में लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है वन बाई एक्स, तो सवाल ही नहीं उठता। लेकिन यहाँ पे Integration में बहुत बच्चों से ये मिस्टेक्स होती है कि x to the power n का x to the power n plus one upon n plus one होता है, लेकिन वन बाय एक्स का डायरेक्टली लिखोगे आप लॉग ऑफ एक्स। क्लियर है जी? बोलो, डन? ये समझ में आया बेटा? क्लियर? ओके, चलो फिफ्थ वाले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बाप रे क्या भयानक देते हैं ना ये लोग, कुछ तो अज्यूम करना पड़ेगा। एक काम करते हैं, सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ये दिख रहा है कुछ, ठीक है, इसका एक हिंट है। अगर मैंने x प्लस टू को t ले लिया तो ये हो जाएगा t to the power seven, ये तो हो जाएगा t to the power seven, but ये तो कोई बात नहीं, तुमने x प्लस टू को t लिया है ना, तुम यहाँ से x की वैल्यू निकालो तो ये हो जाएगा t माइनस टू हो जाएगा। तो इधर x प्लस वन क्या हो जाएगा तुम्हारा, is equal to t minus two plus one. Ma'am नहीं समझा, अरे x के बदले में t माइनस टू पुट करो, Plus one plus one as it is है, तो ये क्या हो जाएगा t plus one, x plus one के बदले में तुम लिख सकते हो t, सॉरी प्लस वन है, t माइनस वन, ठीक है, t माइनस वन, अरे plus minus two plus one minus one होगा ना, x प्लस वन के बदले में हम लोग ये पुट करेंगे, ठीक है। और x प्लस थ्री के बदले में क्या पुट करेंगे, x क्या है तुम्हारा t minus two, t minus two plus three, t plus one आएगा अब यहाँ पे। तो अब पूरे क्वेश्चन आप इसको t के फॉर्मेट में लिख सकते हो, इसके बदले में लिख दोगे t माइनस वन, इसके बदले में लिख दोगे t प्लस वन, समझ में आया? अब बाकी कुछ तो क्वेश्चन थे, कुछ तो अपन डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कुछ कॉमन निकल जाएगा। नहीं समझा है तो रुक जाओ ज़रा वापस से, ये तो जस्ट शॉर्टकट था कि इस पूरे क्वेश्चन को हमें t के फॉर्म्स में कन्वर्ट करना है, दैट्स इट, ठीक है। और वही कर रहे हैं हम लोग, सब्सटीट्यूशन मेथड क्या है, वही है। यहाँ पे let x plus two is equal to t, क्या हो जाएगा dear, d by d x of x कितना हो जाएगा वन, और d by d x of two zero, ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारा d t by d x. Madam यहाँ पे d t by d x क्यों आता है? अरे बाबा रुको, आ जाओ वापस आ जाओ। ये किसी भी बच्चे के माइंड में ये भी सवाल आ सकता है कि मैम यहीं पे क्यों d t by d x आता है। x plus two is equal to t लिया, डिफ्रेंशिएट करो both side with respect to x, ये हो जाएगा तुम्हारा d by d x of x d by d x of two plus d by d x of t. इसका सॉल्यूशन करोगे तो वन आएगा, इसका सॉल्यूशन जीरो आएगा, कांस्टेंट का जीरो हो जाता है, और ये आ गया तुम्हारा d t by d x. और आपकी मैम ने डायरेक्टली यही स्टेप डायरेक्टली सॉल्व कर दिया था, समझ में आया क्या? ठीक है, तो अब ये क्या हो जाएगा, one into d x is equal to d t, it means d x is equal to d t, yes और नो? सिंपल। मैम यहाँ तो कुछ भी नहीं है, कोई बात नहीं ना, डी एक्स के बदले में तो डी टी पुट कर सकते हो, बाकी सबको पूरे क्वेश्चन को आप टी के फॉर्म में लिखो। मैम कैसे? जैसे तुम्हारा ये, अब जब आप इंटीग्रेट करोगे ना तो यहाँ पे x प्लस वन है, यहाँ पे x प्लस थ्री है, यहाँ पे ये हो जाएगा तुम्हारा t to the power seven. क्या तुम इस पूरे इसको भी t के टर्म्स में लिख सकते हो क्या? क्योंकि क्योंकि यहाँ पे dt आ गया, dx के बदले में आपने dt पुट कर दिया, ठीक है। कैसे करेंगे? जो आपने पुट लेट किया था यहाँ से x की वैल्यू क्या आ गई, t माइनस टू, ठीक है। तो ये x प्लस वन क्या हो गया, हो जाएगा, लिखना यहाँ पे ज़रा प्रॉपर प्रेजेंटेशन करोगे, ठीक है, आप प्रॉपर प्रेजेंटेशन करोगे, यहीं पे करो। मैम ये सब कहाँ करना है बताती हूँ, समझ में आपको क्या करना है, तो आप यहीं पे हटा के करोगे। Therefore x plus one Since x plus two is equal to t, तो x is equal to t minus two हो जाएगा आपका। Therefore x plus one will be equal to your, ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, x प्लस वन क्या हो जाएगा, x के बदले में लिख देना आपने t माइनस टू, मतलब t minus two plus one कितना हो गया डियर, बोलो कितना हो गया, t माइनस वन हुआ, ठीक है, और x plus three, therefore x plus three is equal to x के बदले में लिखो t माइनस टू और ये plus three as it is लिखो, तो ये हो गया तुम्हारा t plus one, yes और नो। बस अब पूरे क्वेश्चन को तुम शॉर्ट में t के टर्म्स में बना लो, इतना सिंपल हो जाएगा ना वो। अभी ये था तुम्हारा question, integration of x plus one के बदले में क्या लिख लें, t माइनस वन, इसके बदले में क्या लिख लोगे, अच्छा इसके बदले में t to the power seven, और इसके बदले में x प्लस थ्री के बदले में t plus one, yes और नो, समझ में आया। और ये dx के बदले में क्या लिख रहे हैं, dt, dt solve करो मैम कैसे, बहुत अतरंगी दिख रहा है, अरे t minus one t plus one, a plus b a minus b, ये हो जाएगा तुम्हारा a square minus b square. अच्छा वन का square will be one only, but ठीक है लिख दो यहाँ पे, into t to the power seven d t, ठीक है जी। अब क्या हो जाएगा ये, अब क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे ब्रैकेट्स है तो ऑब्वियसली ब्रैकेट मल्टीप्लाई होगा, t square into t to the power seven क्या हो जाएगा, t to the power seven eight nine, ये पावर ऐड हो जाता है मल्टीप्लीकेशन में, और यहाँ पे आ जाएगा t to the power seven, integration करो डी टी लगाओ, Integration करो डी टी लगाओ, ओपन करो ब्रैकेट ज़रा, ये हो जाएगा तुम्हारा t to the power ten plus ten, और ये हो जाएगा तुम्हारा t to the power eight plus eight और प्लस सी। गॉट इट, समझ में आया कैसे किया, पूरे क्वेश्चन को t के टर्म्स में कन्वर्ट कर लिया। तो x प्लस वन जो था वो मेरा t माइनस वन हो गया, जो x प्लस थ्री था वो मेरा t प्लस वन हो गया। जैसे ही t plus one t minus one आया, a square minus b square का फॉर्मूला माइंड में क्लिक किया, उसको मल्टीप्लाई किया है, ब्रैकेट जस्ट, अब इसके बाद तो अपना नॉर्मल सॉल्विंग है, इसको मल्टीप्लाई किया तो t to the power nine हो गया, इसको किया तो t to the power seven हो गया। डन गाइस, देयरफॉर आप लिखोगे I is equal to, अच्छा अभी आंसर नहीं हुआ है, अभी आंसर नहीं हुआ है रे बाबा, सो सॉरी, अभी आंसर नहीं हुआ है। इस t को प्लेस नहीं करोगे, पुट नहीं करोगे आप वैल्यू, t क्या था तुम्हारा, x plus two is equal to t था। अच्छा तो x plus two to the power ten upon ten minus x plus two to the power eight upon eight plus c, this will be your final answer.
क्लियर है? डन? ये दिव्या समझ में आया? इजी था, ठीक है। बट टेक्निक ध्यान रखना कि कौन से क्वेश्चन में क्या चीज़ अज्यूम करते हो आप, ठीक है, बस उतना ही एक इंपॉर्टेंट है। और मैं बोलूँ वो चीज़ों को आप एक बार ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट टाइम जब आप रिविजन करोगे ना तो मेन फोकस यही डालना कि टी किसको ले, सब्सटीट्यूट किसको करे, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पे आप किसको सब्सटीट्यूट करोगे, integration of one by x log x बोला है, लॉग एक्स डी एक्स। तो माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे तो आप सिर्फ लॉग एक्स को अगर ले लिया तुमने, डिफरेंशियल लॉग एक्स को अगर आपने टी ले लिया तो लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन ही हो जाता है वन बाय एक्स डिफ्रेंसिएशन। अरे यस और no, differentiation of log x one by x आता है, कंफ्यूज नहीं होना, और वन बाय एक्स का लॉग एक्स आ जाएगा, ठीक है, Integration. तो ये हो जाएगा तुम्हारा d t by d x, ठीक है। अब यहाँ पे one by x d x is equal to d t one by, अब देखना क्वेश्चन में one by x d x के बदले में डी टी पुट कर दूँ तो ये हो जाएगा तुम्हारा one by t d t, yes और नो। अब तुरंत माइंड में क्लिक होना चाहिए, याद है मैंने आपको स्टार्टिंग में ये फॉर्मूला बताया था, Integration सॉरी हाँ Integration ऑफ एफ एक्स, नीचे एफ एक्स दिया और ऊपर डेरिवेटिव दिया है उसका, तो वो क्या हो जाएगा लॉग ऑफ एफ एक्स। तो आप डायरेक्टली भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो ये स्टेप पे, या फिर नाउ यू कैन राइट, अच्छा इसका Integration क्या हो जाएगा वन बाई टी का log t plus c log t, ये टी क्या है लॉग एक्स है, यस और नो, लॉग ऑफ ये टी क्या है, टी है log x plus c, therefore I is equal to this is my answer. Clear है एवरीवन, समझ में आया क्वेश्चन नंबर सिक्स, इजी था, yes और no? Okay, now let's move to our last question, question number seven भी कर लेते हैं फटाफट से। Integration of x to the power five upon x square plus one. Ma'am इसमें तो हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये सब्स्टिट्यूशन मेथड से तुम सॉल्व ना करो, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। ये एक्स स्क्वायर है, अगर तुमने एक्स स्क्वायर प्लस वन को आपने अगर टी माना, इसको डिफ्रेंशिएट किया तो ये हो जाएगा तो हमारा टू एक्स, इसका हो जाएगा प्लस जीरो, ये हो जाएगा तुम्हारा d t by d x, yes और नो, यहाँ तक क्लियर है। नाउ क्या तुम इस x to the power five को थोड़ा सा तोड़ सकते हो क्या? Can you write it as x square to the power square into x upon X square plus one d x लिख सकते हो। क्यों मैम आपने ऐसे क्यों लिखा? क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि मुझे x और डी एक्स, देखो ना यहाँ पे two x d x is equal to d t, x d x मेरे मेरे डेरिवेटिव करने से मुझे x डी एक्स आ गया, तो ये हो जाएगा one by two d t. मुझे इस क्वेश्चन में मैं आप इसको कन्वर्ट कर सकती हूँ और टी के टर्म्स में लिख सकती हूँ। ये समझ में आ रहा है एवरी वन? <clears throat> लेकिन मैम फिर ये एक्स स्क्वायर, जैसे अपन ने क्वेश्चन नंबर फाइव किया, since x square plus one is equal to t, तो एक्स स्क्वायर क्या आ जाएगा, टी माइनस वन, सब्सटीट्यूट कर दे, हो गया, डन, गॉट इट। समझ में आया? क्या बोल रही है दिव्या? दिव्या बोल रही मैम एक्स स्क्वायर का स्क्वायर क्यों लिया? देख इधर, इधर देख दिया, x to the power five को मैं इसको ऐसे तोड़ सकती हूँ क्या? ये हो गया four plus one five, four plus one five हुआ ना, ऊपर पावर्स ऐड कर, मल्टीप्लिकेशन में पावर्स ऐड हो जाते हैं। आया याद आया? <laughs> हाँ <laughs> लड़की बोलती है हाँ। चल अब ध्यान में आया। अब देखिए यहाँ पे ये एक्स स्क्वायर का भी डाउट था कि ये क्या होगा, तो वापस से मेरे माइंड में मुझे मेरा क्वेश्चन क्लिक हुआ, यहाँ से एक्स स्क्वायर निकाल दे, टी माइनस वन जन्नत। नाउ अब थोड़ा ध्यान से, एक्स स्क्वायर के बदले में क्या लिख रहे हो तुम, टी माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है जी, x square t minus one है और उसका स्क्वायर है, ठीक है। और ये एक्स डी एक्स के बदले में क्या लिख रहे हो तुम, one by two d t, लिखो ज़रा one by two d t. और ये इसके बदले में क्या लिख रहे हो, टी। पूरा क्वेश्चन आ गया तुम्हारे इसके टर्म्स में। अभी क्या करेंगे, अब वन बाई टू तो कॉमन जाएगा, बाहर जाएगा, कांस्टेंट है वो, इसको ओपन करो, a square minus two a b, a b मतलब minus two t plus b square मतलब वन होल अपॉन टी, तो ये टी इसके साथ भी डिवाइड कर दे, ये टी इसके साथ भी डिवाइड कर दे, ये टी इसके साथ भी डिवाइड कर दे, डी टी कर दे। समझ में आ रहा है? अब क्या करेंगे, ये टी यहाँ का कट गया, ये टी ये टी कट गया, ये तो ऐसे ही रहेगा। तो अब इसका Integration कर लेते हैं फटाफट से। ये one by two integration of t कितना हो जाएगा, t to the power square upon two, t to the power n plus one, मतलब t to the power one है, यहाँ पे सिर्फ टी है मतलब वन है। अरे ये टी और ये स्क्वायर कैंसिल हुआ ना, एक ही टी बचा, t to the power one plus one upon one plus one. समझ में आया? तो ये हो गया। अच्छा माइनस टू है, कुछ नहीं दिया है, याद है अपन डिफ्रेंसिएशन, थोड़ा सा एक मिनट, ये रफ है, ठीक है। D by d x of x अगर वन होता है तो Integration ऑफ वन क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे Integration ऑफ टू है तो ये माइनस टू तो कॉमन निकला, टी क्या हो जाएगा, अरे बाबा, Integration वापस से देखो, integration of t, one t, ये टू बाहर निकला तो यहाँ पे क्या बच गया, वन टी बचा, तो वो क्या आ जाएगा, टी आएगा। और integration of one by t क्या होता है, अभी मिस्टेक की थी, अब तो मिस्टेक जिंदगी में नहीं करेंगे, Integration में आएंगे तो वन बाय एक्स होता है लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा तुम्हारा log of mod of t. सबको अपन ने इंटीग्रेट कर दिया, तो अब मैं यहाँ पे चिपका दूंगी c. Got it this part, ये पार्ट क्लियर हुआ, क्लियर है पक्का? तो टी क्या लिया था वो भी देख लो, x square plus one, ma'am कहाँ, यहाँ यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो one by two x square plus one का whole square upon two minus two x square plus one plus log of x square plus one. Integration में ये मॉड लिखना मत भूलना, ठीक है। ओके, अभी भी कुछ होता है कैंसिल, बिल्कुल होता है। ये जो देखो ये वन बाय टू है यहाँ पे और इधर टू है, तो ये वन बाय फोर हो जाएगा, ये लो वन बाय फोर, ये टू ये टू कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा minus x square plus one, ये लो, और ये वन बाय टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा one by two log of x square plus one. समझ में आ रहा है? तो guys this is our final answer. बस ये वन बाय टू को ओपन करो, आपको सब समझ में आ जाएगा। तो this will be your final answer. Clear है? All clear? अच्छा, टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन गलत है, आंसर जो है वो गलत दिया है, अपना सही है, तो आप बिंदास ये फॉलो करो। डन। यो ये ले बेटा, पूरा एक बार ले लो। बस ये एक्सरसाइज में थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप इसलिए कर रहे हैं, ठीक है। चाहे तो पूरे एक्सरसाइज आज अपन फिनिश कर सकते थे, बट नहीं, बिल्कुल नहीं करना है वैसे। स्टेप बाय स्टेप एटलीस्ट आप ये पूरे क्वेश्चन को वापस से रिवाइज करोगे, किसको टी लिया, this is the most important part. आगे तो पूरी स्टोरी बहुत ईजी है, ठीक है। डन, ओके गाइस, तो we will stop till here, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा। Yes, bye bye everyone, take care, खुदा हाफिज़, बाय बाय।